हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है Mahadev और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel helping mobile 99 में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। आइए दिखाते हैं, कोई भी एंड्रॉयड सेट में अगर आपका चार्जिंग पिन ख़राब हो गया, आप उसे चेंज करना चाहते हैं तो आसानी से चेंज कर सकते हैं। अगर आपके पास वो लोअर मशीन नहीं है तो सिर्फ सोल्डिंग आयरन से ही इसको चेंज कर सकते हैं। इसका चेंज करने का रीज़न है कि स्लो चार्जिंग हो रहा है और कभी ले रहा है कभी छोड़ रहा है। इस तरह का प्रॉब्लम आप आपका साथ आए तो इस ट्रिक के माध्यम से आप बना सकते हैं। पहले सोल्ड उसमें पहले पेस्ट लगा लें और पेस्ट लगाने के बाद से आयरन को अच्छा से हीट करके धीरे धीरे निकालें। इस तरह निकालने से ये आसानी से रिमूव हो जाएगा। आयरन को हीट कर लें, दो पाँच सेकंड तक चार्जिंग जैक के ऊपर आयरन को रखें। रखने के बाद से ये आसानी से रिमूव हो जाएगा। देखिए ध्यान से, देखिए रिमूव हो गया, थोड़ा सा बाकी है, देखिए रिमूव हो गया। इस तरह से करने से कोई दिक्कत नहीं, ना आपका माइक ख़राब होगा ना कोई पार्ट्स निकलेगा। ये आसानी से आप रिपेयर कर सकते हैं। आप लोग को हम इस video के माध्यम से चार्जिंग जैक को चेंज करना सिखा रहे हैं। प्लीज़ देखें आप, तभी आपको समझ में आएगा। video का अंत तक बने रहें। पहले इसको आराम से वॉश कर लेना है। वॉश करने के लिए हम यूज कर रहे हैं पेट्रोल, और आप पेट्रोल से आसानी से यूज कर सकते हैं। थिनर से हम नहीं यूज, थिनर हम यूज नहीं करते, हम पेट्रोल यूज करते हैं। अब इसी तरह आसानी से पहले फ्रेश कर लें। देखिए क्लीन हो गया। क्लीन करने के बाद न्यू चार्जिंग जैक निकालें, इसमें सोल्डिंग अच्छा से लगाएं ताकि लॉन्ग टाइम तक इसका टिकाव रहे। पहले वहाँ से लगा ले रंगा, पेस्ट लगाने के बाद रंगा लगाएं ताकि रंगा आसानी से पकड़ लेगा। देखिए हम पेस्ट लगा रहे हैं, इसको आराम से लगाएं जो दोनों का जॉइंट हो पकड़ हो जाए। उसके बाद से इसको लगाएं।
video में लास्ट तक बने रहें तभी आपको पूरा वीडियो लगाने का प्रोसेस समझ में आएगा। देखिए सोल्डिंग हो गया। अब इसको लगा के हम दिखाते हैं। आयरन से कोई ब्लोअर मशीन का ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आयरन से कर सकते हैं। और इसको आयरन से करने से आपका माइक कभी इसका ख़राब नहीं होगा। इसका माइक इसका बगल में रहता है। आराम से इसको नीचे रख के भी आप कर सकते हैं। आपको हम दिखाने के लिए ऊपर में रख के कर रहे हैं। आराम से टाइट हो जाएगा, पहले जैसा एकदम ओरिजिनल जैसा टाइट हो जाएगा ये। वहाँ रख लें, आप कहीं भी रख सकते हैं इसको, रख के टाइट करें। हम नॉर्मल पेस्ट यूज करते हैं, आप भी इसी पेस्ट से आसानी से कर सकते हैं। अब जो इसका पॉइंट है उस समय हम सोल्डिंग मार रहे हैं, इस तरह आप भी सोल्डिंग मारें, एकदम फ्रेश तर, फ्रेश से मारे ताकि शॉर्ट नहीं करे। शॉर्ट करने से फिर चार्जिंग लेने में आपको दिक्कत करेगा, चार्जिंग नहीं भी होगा और आप परेशान हो जाइएगा जैक लगाने के बाद कि हम जैक न्यू लगाएं फिर चार्जिंग क्यों नहीं हो रहा है। उसीलिए ध्यान से देख के लगाएं तो कोई पॉइंट शॉर्ट ना हो, पांचों पॉइंट अलग अलग रहे। आप चार्जिंग जैक लगाना सीखना चाहते हैं तो आसानी से मेरे वीडियो को देख के सीख सकते हैं। देखिए टाइट कर लें, टाइट कर रहे हैं हम, आप भी इसी तरह से टाइट कर लें। इस तरह टाइट करने से जैक लॉन्ग टाइम तक चलेगा और आपको ऐसा प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपका मोबाइल में स्लो चार्जिंग हो रहा है या तो कभी ले रहा है कभी छोड़ रहा है तो चार्जिंग जैक को चेंज करें और प्रॉब्लम को solved करें। और दूसरा प्रॉब्लम नहीं होता, ये प्रॉब्लम जैक से ही होता है। देखिए हो गया। Thanks for watching my video. Bye. Vande Mataram.